हेलो फ्रेंड्स, सरकार ने एक नई योजना निकाली है। इस योजना में सरकार किसानों को और खेती करने के लिए trackter दे रही है। इस योजना का नाम है प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना 2020। इस योजना के लिए आप आवेदन कैसे कर सकते हैं, इस योजना के लाभ क्या है, अगर आप आवेदन करना चाहते हैं तो आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए, इन सब चीज़ों की जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगी। तो मेरे इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा। तो फ्रेंड्स शुरू करते हैं। पहले बात कर लेते हैं प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना 2020 क्या है। किसान ट्रैक्टर योजना की शुरुआत हमारे देश के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा किसानों को लाभ पहुंचाने के उद्देश्य से किया गया है। सरकार किसानों को उनकी श्रेणी के हिसाब से trackter खरीदने के लिए 20 से 50% तक सब्सिडी मुहैया कराई जा, जाती है। प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना के लिए आप आवेदन कैसे करें? ये योजना केंद्र सरकार द्वारा तो शुरू की गई है, लेकिन इसके लिए आवेदन आपको राज्य सरकार के द्वारा करना होगा। आपको आपके नज़दीकी कॉमन सर्विस सेंटर पर आवेदन करना होगा। आपको जन सेवा केंद्र पर जाना होगा और जन सेवा केंद्र संचालक को बताना होगा कि आप प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना 2020 के तहत आवेदन करना चाहते हैं। संचालक के द्वारा आपको एक आवेदन फॉर्म दिया जाएगा जिसे आप भर कर और उसके साथ जो भी उसके डॉक्यूमेंट्स हैं उनको लगाकर आप उन सभी दस्तावेज को जन सेवा केंद्र संचालक को दे देंगे। ये तो हुई फ्रेंड्स ऑफलाइन की बात। अगर आपको ऑनलाइन आता है तो आप इस इसको ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। ऑनलाइन आवेदन कैसे करेंगे, इसकी वेबसाइट का लिंक मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रही हूँ। आप अगर उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको इसका ऑनलाइन इन पेज ओपन हो जाएगा, तो आप वहां से भी आवेदन कर सकते हैं। अगर आप मेरे को कमेंट करेंगे कि ऑनलाइन के ऊपर पूरा वीडियो बनाइए तो मैं पूरा ऑनलाइन के ऊपर भी वीडियो बना दूंगी। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना की कुछ शर्तें हैं। जैसे प्रधानमंत्री किसान ट्रैक्टर योजना 2020 का लाभ लेने के लिए किसान पहले से कृषि सब्सिडी स्कीम के तहत जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। कहने का मतलब ये है कि किसान किसान के पास वो आगे योजना ले रहा है तो उस किसान के पास पहले से कोई भी सब्सिडी स्कीम से वो जुड़ा हुआ नहीं होना चाहिए। इसका लाभ लेने के लिए आपको किसानों के नाम से खेती योग्य ज़मीन होनी ज़रूरी है। अगर आप ये योजना का लाभ लेना चाहते हैं तो आपके पास खेती योग्य ज़मीन होना आवश्यक है। अगर ज़मीन किसी trackter किसी दूसरे के नाम से है तो किसान अपने नाम पर trackter सब्सिडी प्राप्त करने के लिए आवेदन नहीं कर सकता है। अगर वो ज़मीन आपकी नहीं है, अगर आपने वो ज़मीन किराए पर लेके आप खेती कर रहे हो तो आपको सब्सिडी के लिए आवेदन नहीं कर सकते आप। अब बात करते हैं अगर आप इस योजना में आवेदन करना चाहते हो तो आपको डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या चाहिए होंगे। जैसे आपके पास आपका आधार कार्ड होना अनिवार्य है, ज़मीन के दस्तावेज, जो भी आपकी खेती करने वाली ज़मीन है उसके आपके पास पूरे डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए, पहचान पत्र जैसे मतदाता पहचान पत्र हो गया, पैन कार्ड हो गया, passport, Aadhaar card, driving licence, इस बैंक अकाउंट की पासबुक होनी चाहिए, मोबाइल नंबर, किसान का पासपोर्ट साइज फ़ोटो, मतलब आपकी जो भी पासपोर्ट साइज फ़ोटो आपके पास होनी चाहिए। अब बात करते हैं प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना के ये लाभ क्या क्या है। तो इसके लाभ इस योजना से में सीधे लाभ उन किसानों को होगा जिनके पास trackter नहीं है और वे इन मशीनों का उपयोग कर अपनी आय में वृद्धि करना चाहते हैं। महिलाएं आवेदक कर्ता होने पर लाभ अधिक दिया जाएगा। अगर महिला आवेदक है तो उनको लाभ अधिक मिलता है। किसान आवेदन पास होने के तुरंत बाद trackter ले सकते हैं। आपने फॉर्म भर दिया और आपका आवेदन पास हो गया, उसके बाद आप तुरंत trackter ले सकते हैं। योजना में किसानों को trackter खरीदने के लिए लोन की सुविधा प्रदान की जाती है। बाकी पैसा किसान लोन के जरिए चुका चुका सकता है। तो ये तो थे इसके लाभ प्रधानमंत्री ट्रैक्टर योजना के लिए। तो धन्यवाद फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए और सब्सक्राइब बटन पे क्लिक कर दीजिए। अगर इसके बारे में और भी कोई जानकारी चाहिए तो मेरे कमेंट सेक्शन पे कमेंट कर दीजिए। धन्यवाद फ्रेंड्स।